नमस्कार, मैं हूं प्रमोद और आप देखना शुरू कर चुके हैं दी Sadaknama डॉट कॉम। आज मैं मौजूद हूं हल्का ऐलनाबाद में और मेरे साथ डबवाली की विधायक है नैना सिंह चौटाला। हम इनसे चर्चा करते हैं। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि हरियाणा में विधानसभा चुनाव होने हैं। इस चुनाव को लेकर के दी Sadaknama डॉट कॉम की टीम है वो गांव-गांव जा रही है। हर हल्के में हम मतदाताओं से चर्चा करें। इसके साथ हम जो राजनेता है उनसे भी आपको लगातार रूबरू करा रहे हैं। जननायक जनता पार्टी 25 सितंबर को पहले महम में सम्मान दिवस मना रही थी, ये योजना थी, और अब कार्यक्रम है वो बदला गया है 22 सितंबर को रोहतक के मेला ग्राउंड में।
सितंबर का रोहतक में ही मेला ग्राउंड।
मैडम, ये चेंज करना पड़ा, क्या क्या बड़ा कारण था?
नहीं देखो, रोहतक पहले महम में रखा था, पर जहां हम लोग महम में करने की सोच रहे थे वहां आज के दिन लोगों ने चावल लगा रखे हैं। तो हम नहीं चाहते कि किसी की वर्कर्स तो कह रहे हैं जी ट्रैक्टर फेर दो, ट्रैक्टर फेर दो, पर आज के दिन चावल की फसल जो है वो बिल्कुल मुझे लगता है बिल्कुल पकी हुई है। अगर कच्ची हो तो जैसे जींद के इलेक्शंस में ट्रैक्टर फेरा था लोगों ने अपने खेतों में, बहुत जगह खाली करके दी थी, पर उस टाइम सिर्फ फसल लगाई लगाई थी, पर किसी का खेत उजाड़ना तो जायज नहीं है ना। पहले शायद ये लोग रैली स्थल देख के नहीं आए थे, अब देख के आए तो उसके बाद मतलब मुझे लगता है दो तीन दिन बाद से ये चेंज करने का मन हो गया था, पर करते करते मीटिंग के बाद अब डिसाइड किया इन लोगों ने।
कहीं ऐसा तो नहीं है कि इनेलो उसी 25 सितंबर को कैथल में मना रही है कि भीड़ कम ना हो, इसको लेकर के तो नहीं है?
देखो, डर किसी पच्चीस वाले को होगा, हमें तो है नहीं बिल्कुल भी। हमारा तो दमदार जो था रैली वो जींद की बहुत अच्छी थी, और अगर हमें इतना ही किसी का डर होता भीड़ का, और वैसे तो हम पार्टी अलग नहीं बनाते, ठीक है ना। तो डर डूर किसी का नहीं है बिल्कुल, खुट्टा रोपा है ना तो चलेंगे बिल्कुल।
आप ऐलनाबाद हलके में आज दौरा कर रही हैं, क्या विधानसभा चुनाव को लेकर क्या संकेत हैं?
विधानसभा चुनाव किस मतलब लहजे में पूछ रहे हो आप?
मैं पूछ रहा हूं कि कई चुनाव लड़ सकती हैं आप ऐलनाबाद से?
वो तो टाइम बताएगा कौन यहाँ से लड़ेगा, और ये हमारा खुद का हलका है। पहले पार्टी एक थी तो परिवार के सदस्य खड़े हुए हमेशा यहाँ से, डबवाली और ऐलनाबाद दोनों, तो ये तो समय बताएगा कौन कहाँ से लड़ेगा।
तो ये राजस्थान के सीमा के साथ सटा हुआ इलाका है, कहीं ना कहीं पीने के पानी की और सिंचाई पानी की काफ़ी समस्या है यहाँ। जननायक जनता पार्टी क्या वादा करती है लोगों से पीने के पानी को लेकर के, सिंचाई पानी को लेकर के?
मैं आपसे यही कहूंगी कि ऐलनाबाद हलका हो चाहे वो पूरा सिरसा जिला हो, पहले जो देवीलाल जी बने उन्होंने जितना विकास करवाया, मतलब वो अपने आप में एक मिसाल है। जैसे गांव की चौपाल बनाना, बच्चों के लिए स्कूल बनाना, वेटनरी हॉस्पिटल्स बनाना, उन्होंने जो विकास किया किया उसके बाद में चौटाला साहब ने भी मैं कहूंगी कि इतना विकास किया है कि पंद्रह साल हो गए उनके मुख्यमंत्री बनने के बाद आज तक एक ईंट भी नहीं लगी किसी भी गांव में या हलके में। और ऐलनाबाद ले लो, हमारा भी थोड़ा सा डबवाली हलका जो है वो ड्राई जोन में आता है, पानी की बहुत कमी है, पर यहाँ मैं फर्स्ट टाइम आई हूँ ऐलनाबाद हलके में। मैं सिर्फ ऐलनाबाद आई हुई हूँ और नहीं आई हुई कहीं भी। मैंने आज देखा है कि ऐलनाबाद हलका जो है वहाँ पानी की सच में ही बहुत ज़्यादा कमी है। और आज मैं किसानों को देख के आई हूँ, वो तो तीन महीने से बैठे हैं और कोई सरकार जो है वो सुध बुध ही नहीं ले रही, और जो इतनी बड़ी बड़ी डींगे हाँक रही है किसानों के लिए आज के दिन।
तो आ, क्या लग रहा है मैडम, आज जैसे खाप पंचायतों ने चौटाला परिवार को एकता को लेकर के आज रमेश दलाल भी चौटाला गांव में ग्रामीणों से मिले हैं कि कहीं ना कहीं विधानसभा चुनाव से पहले चौटाला परिवार एक हो सकता है। जिम्मेदारी अजय सिंह चौटाला पे डाली है कि वो फैसला लेंगे। अजय सिंह के बाद जो परिवार की मुखिया आपको माना जा सकता है, क्या इसको लेकर के क्या है?
देखो, खाप का फैसला जो है वो मैं ये कहूँगी कि अगर खाप सामाजिक फैसले करते हैं तो हमेशा से हमारे लिए खाप सर्वोपरि है। चाहे दादाजी ने खाप की हमेशा इज्जत की है, पिताजी ने की है, फिर अजय सिंह जी ने की है। अब मैं कहती हूँ मेरे बच्चे भी कर रहे हैं और मैं भी हमेशा करती रहूंगी और करती आई हूँ, आगे भी हम लोग करेंगे। पर ये जो पॉलिटिकल इश्यू इन्होंने खड़ा किया है, इसका फैसला तो सिर्फ अजय सिंह जी लेते हैं, ले सकेंगे, क्योंकि उन्होंने इनसे बात की थी। दुष्यंत से भी ये मिले हैं दो तीन बार आके, दुष्यंत ने भी इनको हर बात के लिए अवगत कराया भी ये बात है, पर ये फैसला जो है वो अजय सिंह जी लेंगे। आज मैं एक वीडियो देख रही थी रमेश दलाल जी की, तो उन्होंने मतलब थोड़ा सा जल्दबाजी में कहा है कि या तो वो अजय सिंह जी को फटाफट लेकर आए। तो आपके माध्यम से मैं रमेश जी से कहूंगी कि अगर अजय सिंह जी को हम लेके आते, अगर पिताजी को हम, चलो आज वो पैरोल पे बाहर है, अगर हमारे पास इतनी ताकत होती अजय सिंह जी को बाहर लाने के लिए, तो शायद दुष्यंत की शादी में मैं एक महीना इतनी परेशान नहीं होती, क्योंकि अजय सिंह जी दो दिन पहले आए। ये चीज़ हमारे हाथ में नहीं है अजय सिंह जी को लाना। आपके माध्यम से मैं रमेश जी को ये संदेश देना चाहूंगी कि अगर रमेश दलाल जी अजय सिंह जी को लेके आते हो तो मैं उनका स्वागत दिल्ली बॉर्डर पे करूंगी, अगर वो अजय सिंह जी को लेके आएंगे तो।
कहीं ना कहीं विधानसभा चुनाव से चौटाला परिवार एकता को लेकर के क्या वर्जन है, एक एक हो सकते हैं?
देखो, ये सारे फैसले जो है ना, मेरे से तो बहुत बड़े बड़े बैठे हैं। मैं तो वैसे भी <laughs> राजनीति में आ गई, बाकी मैं कोई ये परिस्थितियां जो है ना वो मुझे पॉलिटिक्स में ले आई, और पता नहीं समय का क्या ऐसा उलट फेर हुआ कि मुझे राजनीति में आना पड़ा। बाकी मैं तो यही चाहूंगी हमेशा कि अगर परिवार इकट्ठा हो रहा है तो मैं हमेशा रमेश दलाल जी हैं क्या उनका नाम, उनके साथ हूँ। भी परिवार को अगर इकट्ठा करें तो वो करो, बहुत ही अच्छी बात है, किसी का भी परिवार ना टूटे। और राजनीतिक जो को फैसले हैं वो मैं ये कहूँगी आपके माध्यम से कि ये फैसले अजय सिंह जी करेंगे और हमारी जो अध्यक्ष हैं पार्टी के वो लोग करेंगे।
चार विधायकों की सदस्यता जो रद्द की गई, आपने कहा कि कोर्ट में चुनौती देंगे, क्या?
जी जी जी, ये स्पीकर साहब के लिए मैं यही कहूँगी कि उनका जो फैसला होगा, मुझे नहीं मालूम कि उन्होंने ये फैसला कैसे लिया। बाकी विधानसभा के अंदर पाँच साल का पीरियड मैंने उनका देखा है, मैं उनको हमेशा अप्रिशिएट करती हूँ और करती रहूंगी, क्योंकि वो नब्बे के नब्बे विधायकों को है ना, उन्होंने कभी पक्षपात नहीं किया उस सीट पे बैठ के, सबको बराबर टाइम देना, चाहे वो उनके खुद के विधायक हों, चाहे हमारे हों, चाहे किसी के भी हों। पर इस फैसले के लिए जो भी दिया है, पता नहीं अब उन पे भी कोई प्रेशर होगा। मैं मिली थी उनसे पहले इस बात के लिए, तो मुझे लगा वो कहीं ना कहीं अंडर प्रेशर हैं थोड़े।
और हम सत्ताईस दिन का टाइम होता है फैसला आने के बाद, 27 डेज के अंदर हम कभी भी अगर कोर्ट में जाना चाहें तो जा सकते हैं। तो अभी बहुत दिन पड़े हैं, बहुत सोच के कदम उठाएंगे, जो भी उठाएंगे वो।
डबवाली को लेकर के चुनाव आप डबवाली से लड़ेंगे, विधायक हैं आप डबवाली से।
बिल्कुल लड़ूंगी डबवाली से। और मैं मेरी मतलब दो बारी मैंने मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी पूरी कर ली है और आगे परिस्थिति अगर कोई चेंज होती है, सपोज करो दिग्विजय दुष्यंत में से कोई आता है तो सीट उनके लिए खाली है। बिल्कुल।
तो दिग्विजय दुष्यंत भी चुनाव लड़ेंगे, परिवार में तीनों लोग चुनाव लड़ेंगे,
ये आगे पता चलेगा। मैं इतना मतलब डीपली बता नहीं सकती कि कौन लड़ेगा क्या नहीं लड़ेगा, ये अजय जी फैसला लेते, मैं तो लेती नहीं। मेरे जुम्मे तो घर संभालना है, बच्चे संभालना, और तीसरा काम है डबवाली हल्का संभालना। वो मैं जब तक अजय सिंह जी नहीं आएंगे, मैं हर जगह कहती हूँ कि जब तक अजय सिंह आके और इलेक्शन लड़ने लायक नहीं होंगे तब तक मैं एक पहरेदार की तरह उनका हल्का संभाल के दूंगी उनको।
डबवाली को लेकर के थोड़ी सी चर्चा करूंगा। मुख्यमंत्री आए, इससे पहले चर्चाएं थी जब डबवाली में जिए जवान जिए किसान रैली हुई कि कहीं ना कहीं जो नहर का एक वादा करके भीड़ बुलाई गई। इस बार तो आदित्य ने स्पष्ट कहा कि नहर के लिए आए हैं, वोट के लिए आए हैं। इसको लेकर क्या मानते हैं? इस बार भी लोग चर्चा करें, दिग्विजय का भी मैंने बयान सुन रहा था कि इस बार खरीफ चैनल का वायदा किया गया है कि खरीफ चैनल मिलेगा आपको।
देखो, मैं अभी गोरीवाला गई थी कल, मैं कल सारा दिन मेरी डबवाली हल्के में थी, रात को 11 बजे मैं घर गई हूँ, सुबह 9 बजे की निकली हुई, परसों भी मैं डबवाली थी। तो जैसे मैं गोरीवाला गई तो जैसे आज यहाँ भीड़ है तो गोरीवाला में भी बहुत भीड़ थी। हर आदमी ने मुझे एक बात कही, बोले जी मुख्यमंत्री आया और हमें ये वादा करके गोरीवाला लेके गए थे भी गोरीवाला में महिला महाविद्यालय बनेगा। बोले जी मुख्यमंत्री जी तो कुछ कह के नहीं गए। तो मैंने कहा आप इस चीज़ से अंदाजा नहीं लगा कि डबवाली आपको लेके गए थे और नहर के लिए भी पूरे हल्के में नहर निकलेगी। तो मैंने कहा तब भी तो आप ट्राली भर भर के गए थे, नहर तो नहीं निकली ना। और उस नहर के बदौलत मैं कह रही हूँ डबवाली हल्के में बारिश भी इस बार कम हुई है। अगर थोड़ी बहुत हो जाती तो मुझे लगता है लोगों का एक सपना पूरा हो जाता, बाढ़ बूढ़ आ जाती तो भाई चलो नहर निकल गई। तो इन्होंने तो कस्सी मारने का भी काम नहीं किया। आज ये कह रहे हैं कि हमने विकास किया है, विकास किया है, तो मुझे तो वो विकास आज तक नहीं दिखा। अगर ये कह रहे हैं हमने गलियां बनवाई है तो वो तो जिला परिषद का काम है, हर बार गलियां बनेगी, चाहे वो हमारी सरकार आओ कल को, बीजेपी की आओ, कांग्रेस की आओ, इनेलो की आओ, जिला परिषद ने गलियां बनवानी बनवानी है। उनका एक हर साल की ग्रांट होती है, उतनी लगवाएंगी लग। अगर ये खाड़ों के लिए कह रहे हैं तो खाड़ों की तो मोरी, मैं तो खेत में नहीं जाती, पर मैं मेरे हलके के जब मैं बुजुर्गों के पास बैठती हूँ तो मुझे एक ही बात कहते हैं, कहते बेटा मोरी जो है ना वो इतनी छोटी कर दी कि पानी नहीं आ रहा। तो ये विकास है, तो इस नाम पे तो वोट नहीं देने जनता।
विधानसभा चुनाव में जननायक जनता पार्टी क्या रहेगा, कितनी बड़ी परफॉर्मेंस दिखाएगी?
देखो, मेहनत करना हमारा काम है, वोट देना लोगों का काम है, पर अच्छा सोच के निकले तो अच्छा ही होएगा।
Thank you, thank you very much. तो ये थी मेरे साथ नैना सिंह चौटाला, जिन्होंने कहा कि वो डबवाली से चुनाव ही लड़ेंगी। ये बड़ा ये कह सकता हूँ कि घोषणा उन्होंने की है। हमारे साथ आप लगातार बने रहिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर ये वीडियो आप फेसबुक या ट्विटर पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करना ना भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया।